हमें एक सीक्वेंस दे रखी है a n is equals to factorial n की power one by n upon n, और हमें क्या करना है, इसकी लिमिट फाइंड आउट करनी है। और इसका, इसकी जो लिमिट हम फाइंड करेंगे वो किससे करेंगे, Cauchy सेकंड थ्योरम से। Cauchy सेकंड थ्योरम क्या कहती है कि if limit n tends to infinity u n plus one upon u n is equals to L, this implies that u n की power one by n is equals to L. तो कभी भी अगर हमें सीक्वेंस इस तरह की दे रखी हो जिसकी पावर में वन बाई एन आ रहा हो, तो हम वहाँ पे Cauchy सेकंड थ्योरम जो है यूज़ करें तो हमें रिजल्ट आसानी से मिल जाता है। तो यहाँ पे ए एन हमारा क्या दे रखा है, factorial एन की power one by n upon n, और इसको हम क्या लिख सकते हैं, factorial एन अपॉन एन की पावर एन, ब्रैकेट बंद कर देंगे, यहाँ पे वन बाई एन आ जाएगा। और इसको अगर हम इसके साथ कंपेयर करें तो यू एन हमारा क्या आ जाएगा, factorial एन अपॉन एन की पावर एन, और हमें क्या करना है, ये लिमिट फाइंड आउट करनी है। ये लिमिट जब हम फाइंड आउट कर लेंगे तो ये लिमिट भी जो है वो ही हो जाएगी यहाँ से। तो u n plus one upon u n, यहाँ पे यू एन प्लस वन हम पुट करेंगे तो factorial n plus one upon n plus one की power n plus one u n, ठीक है, ये पलट जाएगा तो ये ऊपर चला जाएगा, एन की power n upon factorial n. और लिमिट जब हम लिखेंगे, पहले हम इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो यहाँ पे क्या कर सकते हैं हम, factorial एन प्लस वन को लिख सकते हैं n plus one factorial n. यहाँ पे n plus one factorial n लिखा, factorial एन से factorial एन कैंसिल आउट हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे एन प्लस वन की पावर एन है, ठीक है, यहाँ पे एन प्लस वन था तो हमने एन प्लस वन को अलग लिख लिया। यहाँ पे ये इसके साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, ये इसके साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारा क्या बचेगा, एन की power n upon n plus one की power n. Limit n upon n plus one की पावर एन, इसको हम किस तरह से लिख सकते हैं, limit one upon one plus one by n. अब हम जानते हैं कि limit n tends to infinity one plus one by n, ये हमारा किसके इक्वल होता है, ई टू दी, यहाँ पे जो है ई के इक्वल हो जाता है। होता क्या है दरअसल कि अगर ये one plus f of x, यहाँ पे या एफ ऑफ एन कर लेते हैं या फिर एफ ऑफ एक्स ही रखते हैं, की पावर जी ऑफ एक्स दे रखा हो, और ये अगर हमारा वन की पावर इन्फिनिटी फॉर्म बना रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर हम एन टेंस टू इन्फिनिटी करें तो ये ज़ीरो पे जाएगा, ये तो वन रहेगा, ये वन की पावर इन्फिनिटी फॉर्म हो जाएगी। तो ये हमारा किसके इक्वल हो जाता है, e to the power limit f of x into g x, ठीक है। तो इसी का हम यहाँ पे भी इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहाँ पे ई को ई टू दी पावर अगर हम इसको एफ एक्स मान रहे हैं तो इसको जी एक्स मान रहे हैं तो f x into g x, तो वो एन से एन कैंसिल आउट हो जाएगा तो ई बचेगा। तो limit n tends to infinity one plus one by n की पावर एन जो है वो हमारा एन ई के इक्वल है। इसको हम किस तरह से लिख सकते हैं, इस तरह से लिख सकते हैं। तो लिमिट जब हम फाइंड आउट करेंगे तो ये किसके इक्वल आ जाएगी, वन अपॉन ई के इक्वल आ जाएगी। और by Cauchy second theorem limit n tends to infinity a n is equals to one by e, ठीक है। तो ए एन की भी लिमिट हमें वन बाई ई मिल जाएगी। तो इस तरह से हम सीक्वेंस की लिमिट फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।